हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रिया, स्वागत करती हूं आपके अपने channel baby and mom lifestyle में। फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाली हूं कि बच्चों की अगर पहली सर्दी हो तो आपको क्या करना चाहिए। वैसे तो फ्रेंड छोटे बच्चे होते हैं जो हमारे और उनको ये जो बदलता हुआ मौसम होता है उन सबसे खतरा होता है और उसमें वो बीमार भी पड़ सकते हैं। इसलिए आपको अपने लिए और अपने बच्चे के लिए क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, इस चीज़ का बहुत ध्यान रखने की ज़रूरत होती है, क्योंकि ज़रा सी भी गलती आपकी आपके बच्चे के लिए ख़तरनाक साबित हो सकती है। दोस्तों, न्यू बॉर्न baby के लिए पहली सर्दी हो या पहली गर्मी, इनफैक्ट कोई भी पहला मौसम उसके लिए काफ़ी ज़्यादा डेंजरस होता है, उनको हॉस्पिटलाइज्ड करना भी पड़ सकता है। ऐसे में हमें क्या करना चाहिए, जो न्यूली मदर्स होती हैं उन्हें क्या करना चाहिए, क्योंकि न्यू बॉर्न baby जो होते हैं वो मदर फीड पर ही डिपेंड होते हैं, तो इसलिए न्यूली मदर को खास ध्यान रखना चाहिए अपना और अपने बच्चे का। दोस्तों, अगर आप न्यू मदर बनी हुई हैं तो बहुत से लोगों को ये नहीं पता होता कि कई जगह ऐसा होता है ना कि मौसम सर्दी का नहीं होता है, हल्की हल्की ठंड होती है, तो मदर क्या होती है, लापरवाह हो जाती हैं कि सर्दी वाले कपड़े नहीं पहनती हैं, जो गर्म कपड़े होते हैं नॉर्मल ऐसे ही काम करती रहती हैं। तो इस चीज़ का उनको बेहद ख्याल रखना है, हल्की ठंड में भी उनको खुद को कवर कर कर रखना है, साथ में अपने बच्चे को भी कवर करके रखना है। ओके फ्रेंड्स, खुद के हाथ पैर और कान को अच्छे से कवर करके रखना है ताकि उनको कहीं से भी किसी भी तरीके की ठंड ना लगे, क्योंकि अगर मदर को ठंड लगेगी और बच्चा भी मदर फीड पर ही डिपेंड है तो बच्चे को आसानी से ठंड लग सकती है। सेकेंड चीज़ का मदर को क्या ध्यान रखना है, अगर आप नहा कर आ रही हैं उसके बाद में आपका बच्चा रो रहा है तो आप तुरंत बच्चे को लेकर दूध नहीं पिला सकती हैं। आपको क्या करना है, आप खुद पहले अपनी बॉडी को गर्म करिए, इसके बाद में आप अपने बच्चे को लीजिए और उसको फीड कराइए। नेक्स्ट चीज़ है फ्रेंड्स, अगर नहाने के टाइम पर अपने हेयर वॉश किया हुआ है तो आपको क्या करना है, जब तक आपके हेयर अच्छे से सूख नहीं जाते हैं तब तक आप अपने बच्चे को फीड मत कराइए, क्योंकि इससे आपके जो सर की ठंडक है ना वो मदर फीड में आएगी और बच्चे को लग सकती है। इसलिए जब तक आपकी पूरी बॉडी नॉर्मल नहीं हो जाती, हीटअप नहीं हो जाती, तब तक आप अपने बच्चे को फीड मत कराइए। नेक्स्ट चीज़ है फ्रेंड्स, आपको गर्म चीज़ें खानी है, ठंडी चीज़ें बिल्कुल नहीं खानी है। ठंडी चीज़ों से मतलब है मेरा चावल हो गए, दही हो गया। आप दही और छाछ मट्ठा ये तो बिल्कुल भी मत खाइए। राइस अगर आपको खाने हैं तो थोड़े से गरम गरम जब होते हैं ना तब आप थोड़े बहुत ले सकती हैं, इससे कोई ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा। लेकिन ठंडी चीज़ें आप जितना हो सके अवॉइड करिए। आप जितना ज़्यादा गर्म चीज़ें खाएंगी उससे आपको दो बेनिफिट्स मिलेंगे। एक तो आपकी जो मिल्क सप्लाई है वो बढ़ जाएगी और सेकंड चीज़ है आपको और आपके बच्चे को ठंड लगने से भी ये गर्म चीज़ें बचा लेंगी। तो ये बेनिफिट्स है गर्म चीज़ें अगर आप खा रही हैं तो। नेक्स्ट चीज़ है मदर को खुश रहना चाहिए, क्योंकि मदर खुश रहेगी तो बच्चा ऑटोमेटिक खुश रहेगा।
ओके फ्रेंड्स, और आपको कभी भी ऐसा फील नहीं करना है कि आपको लोग जो मना कर रहे हैं कि ये मत करो वो मत करो तो आप इससे हर्ट हो रहे हो। हर्ट होने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। थोड़ी टाइम के लिए अगर आप कुछ चीज़ें अपना लेंगे तो इससे आपकी बॉडी और आपके बच्चे का शरीर दोनों ही फिट रहेंगे। ठीक है, जो हमारे जो दादी नानी होती हैं, जो ओल्ड वाइब्स में बोला गया है कि ये मत करो वो मत करो, इस ये सारी चीज़ें हमारी भलाई के लिए ही बोली गई हैं। हाँ, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हमें अवॉइड करनी चाहिए और उनको निगलेक्ट भी कर देना चाहिए, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें जो सही नहीं है, लेकिन जो हमारी हेल्थ के लिए और हमारे बच्चे की हेल्थ के लिए सही है उस पर हमें ध्यान देना चाहिए और उन बातों का हमें बुरा नहीं मानना चाहिए। तो आपको खुश रहना है और अपने साथ साथ आप अपने बच्चे का भी ख्याल रखना है। दोस्तों, नई मदर्स को एक चीज़ का और ध्यान रखना है, अगर आप काम करती हैं और आपका बच्चा भी छोटा है, काम बाहर ना भी करें, आप घर के ही काम करती हैं, क्योंकि घर के कामों में क्या होता है, हमें बार बार हाथ धुलने पड़ते हैं, बर्तन धुलने पड़ते हैं, या फिर कोई काम करा तो उसके बाद में हैंड वॉश करना पड़ता है। तो आप ना कुछ टाइम के लिए ऐसा करें कि जो बर्तन होते हैं उसका एक टाइम पीरियड कर लें कि एक बार मॉर्निंग में धुलने हैं और एक बार इवनिंग में धुलने हैं और गर्म पानी से ही धुलने हैं। इसके बाद में आपको क्या करना है, बर्तन धुलने के बाद में अपनी बॉडी को गर्म करना है, इसके बाद में बच्चे को टच करना है। ओके फ्रेंड्स, अपने ठंडे हाथों से अपने बच्चे को नहीं लेना है, इससे भी बच्चे को तकलीफ होगी और हो सकता है बच्चे के इस बॉडी में ठंड पहुंच जाए। दोस्तों, हो सकता है मेरी बातें आपको सुनी सुनाई लग रही हों, लेकिन इन सारी बातों में लॉजिक है और ये आपके बच्चे की सेफ्टी के लिए ही बोल रही हूँ। तो आपको बताती हूँ आपको अपने बच्चे की देखभाल कैसे करनी है। विंटर का सीज़न चल रहा है, इस टाइम पर आपको बच्चे की मसाज दिन में दो बार करनी है और मसाज करते टाइम जो रूम होगा उसको आपको टेम्परेचर नॉर्मल कर लेना है। आप चाहें तो रूम हीटर का यूज़ कर सकती हैं, ओके, लेकिन ये रूम हीटर आप अपने बच्चे से दूर ही रखिएगा, उसके पास मत रखिएगा। सेकेंड चीज़, आपको किस ऑयल का यूज़ करना है, आपको मस्टर्ड ऑयल यूज़ करना है। आपको क्या करना है, थोड़ा सा ऑयल गर्म करने के लिए रख देना है, उसमें थोड़ी सी मेथी डालिए, थोड़ी सी अजवाइन डालिए और जो गर्म चीज़ें होती हैं ना, लहसुन जैसे हो गया, तो ये दो तीन चीज़ें आप डाल के अच्छे से पका लीजिए और इस पके हुए ऑयल को छान कर एक बॉटल में भर कर रख लीजिए। जब भी बच्चे को मसाज करनी है, एक कटोरी में थोड़ा सा निकालिए, उसको हल्का गुनगुना करिए और इस गुनगुने ऑयल से अपने बच्चे की मसाज करिए पूरी बॉडी में। और अगर आपको किसी दिन लगता है बहुत ठंड हो गई है, बच्चे की मसाज नहीं कर पा रहे हैं, तो आपको क्या करना है, बच्चे के हाथ की हथेली में, पैर की हथेली में, पैर के सॉरी तलवे में और नेल्स में इतनी जगह आपको बच्चे को ऑयल लगा देना है। पीठ में भी आप चाहें तो बच्चे के ऑयल लगा सकती हैं। ऑयल लगाने के बाद में बच्चे को कपड़े से अच्छे से कवर कर दीजिएगा, इससे बच्चे को ठंड नहीं लगेगी। दोस्तों, अगर आप इन चीज़ों का ध्यान रखते हैं ना, आपकी सर्दी कैसे निकल जाएगी आपको पता भी नहीं चलेगा। और अगर ये वीडियो पसंद आया हो ना तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।